नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Sunil Garhwal, homeopathy physician and nutritionist, owner founder Garhwal homeopathy. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Bedwetting के बारे में। Bedwetting दोस्तों एक ऐसी समस्या है जिसमें बच्चे रात के समय बिस्तर गीला कर देते हैं, यूरिन अंदर ही पास कर देते हैं, उन यूरिन पर उनका कंट्रोल नहीं होता, इसको हम Bedwetting बोलते हैं। और साथ ही साथ मैं इसके कारणों के बारे में डिस्कस करूंगा और एक homeopathic medicine बताऊंगा जो Bedwetting के अंदर बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, Bedwetting की जो समस्या है वो तीन से चार साल के बच्चों के अंदर ज़्यादातर देखने को मिलती है और पाँच साल के बाद यह समस्या बहुत कम बच्चों में देखने को मिलती है, लेकिन कुछ बच्चों में यह समस्या सात से आठ साल तक भी चल सकती है। तो ये जो समस्या है वो एम्बेरसमेंट क्रिएट करती है। जब आप जब बच्चा थोड़ा बड़ा हो जाता है तो उसको समझ हो जाती है और जब उसको पता लगता है, फैमिली वाले बात करते हैं कि इसने रात को यूरिन अंदर पास कर दिया, तो उसके लिए थोड़ा एम्बेरसमेंट का भाव, थोड़ी शर्मिंदगी का भाव, थोड़ा बेइज्जती का भाव पैदा होने लग जाता है। और जब हम उस बच्चे को डॉक्टर के पास ट्रीटमेंट के लिए लेकर जाते हैं और डॉक्टर के सामने हम सारे सिम्टम्स बताते हैं कि इस बच्चे को रात को यूरिन आ जाता है, इसको पता नहीं लगता है, तो उसके लिए थोड़ी शर्मिंदगी का भाव होता है। इसलिए भी हमें इसका ट्रीटमेंट करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। लेकिन तीन से चार साल के बच्चों के अंदर ये ज़्यादातर कॉमन होता है क्योंकि इसके अंदर जो सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक नर्व्स हैं, जो bladder की जो नाड़ियाँ हैं, उनका जो कंट्रोल है वो आता नहीं है, वो थोड़ा लेट आता है, वो जल्दी डेवलप नहीं होता। क्योंकि बच्चे क्या होता है, इसमें जो bladder का जो कंट्रोल है उस टाइम वो डेवलपिंग फेज के अंदर होते हैं, वो प्रोड्यूस कर रहे होते हैं, बॉडी उनका काम कर रही होती है उस पर, और कुछ बच्चों में थोड़ा टाइम लग जाता है इस चीज़ को डेवलप होने में। तो कई बच्चों के अंदर क्या होता है, छः सात आठ साल तक की ये चीज़ डेवलप नहीं होती, तो उसके लिए थोड़ा सा एम्बेरसमेंट का भाव आता है। इसलिए हमें इसका ट्रीटमेंट लेना बहुत ज़रूरी होता है। चलिए दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कारणों की कि किन कारणों से हमें यह समस्या हो सकती है। दोस्तों, बच्चों में यह समस्या होने का सबसे बड़ा कारण है स्मॉल bladder. अगर जो उसका पेशाब की थैली है बच्चे की, अगर वो उसका साइज छोटा है, उसके अंदर कम यूरिन स्टोर हो रहा है, तो चांसेस है ज़्यादा कि उसको Bedwetting हो जाए। दूसरा दोस्तों, जो नर्व्स हैं जो हमें सिग्नल देती हैं कि आपका bladder फुल हो गया है, उसके बाद ही क्या होता है कि हमारे दिमाग तक सिग्नल जाता है और हम यूरिन करने के लिए जाते हैं। अगर उनको सिग्नल नहीं मिल रहा है, सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक नर्व्स एक्टिव नहीं है, bladder पर उनका कंट्रोल नहीं है, तो क्या होगा, आपको सिग्नल नहीं मिलेगा या लेट मिलेगा, या अगर आप नींद में हैं तो आपको पता नहीं लग पाएगा, वो सिग्नल इतना स्ट्रॉन्ग नहीं होगा कि आपको नींद से उठा दे। तो ऐसी कंडीशन के अंदर क्या होगा, यूरिन अंदर ही निकल जाएगा, आपको पता ही नहीं लगेगा। तीसरा है दोस्तों A D H hormone, anti diuretic hormone. Anti diuretic hormone क्या करता है, यूरिन जो बनता है उसके प्रोडक्शन को कम करता है। अगर हार्मोन ज़्यादा है तो यूरिन का प्रोडक्शन कम होगा। और जनरली क्या होता है, रात के समय एंटी डायूरेटिक हार्मोन बढ़ जाता है, जिसकी वजह से रात को हमें कम यूरिन के लिए जाना पड़ता है, कम बार यूरिन के लिए जाना पड़ता है या जाना ही नहीं पड़ता है। ऐसी कंडीशन होती है। सात आठ घंटे के लिए हम एक जैसी स्लीप नींद लेते हैं।
हमें बीच में उठना नहीं पड़ता है। तो ये एडीएच हार्मोन की वजह से होता है और कुछ बच्चों के अंदर एडीएच हार्मोन नहीं बनता है, कम बनता है, तो ऐसी कंडीशन के अंदर क्या होगा, यूरिन का प्रोडक्शन ज़्यादा होगा, यूरिन ज़्यादा बनेगा, यूरिन ज़्यादा बनेगा और उस आपकी नींद गहरी है, आपको पता नहीं लग रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है कि आपका यूरिन अंदर निकल जाएगा। अगला है दोस्तों डायबिटीज़ के अंदर। अगर बच्चों के अंदर डायबिटीज़ की कंडीशन है तो शुगर के अंदर आपको पता, पता है कि जब ज़्यादा शुगर बढ़ी हुई होती है तो हमें बार बार यूरिन के लिए जाना पड़ता है और बार बार यूरिन का प्रोडक्शन होता है। तो ऐसी कंडीशन के अंदर भी हो सकता है कि बच्चों के अंदर Bedwetting की समस्या हो। चलिए दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं इसकी homeopathy दवा के बारे में। दोस्तों homeopathy में एक बहुत ही शानदार दवा है जो Bedwetting के लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है और मैंने इसके बहुत अच्छे रिजल्ट लिए हैं। दोस्तों मेरे पास जो रेगुलरली केसेज आ रहे हैं उनमें छः सात आठ साल के बच्चों के अंदर इस तरह की समस्या है, तो मैंने सोचा कि इस टॉपिक पे भी वीडियो बनाना चाहिए क्योंकि ये भी एक सीरियस टॉपिक है। तो इस पर मैं आज एक दवाई बता रहा हूँ। दोस्तों इस दवा का नाम है Equisetum Hyemale. दोस्तों ये एक मदर टिंचर है, इसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट हैं। दोस्तों मैंने अपनी प्रैक्टिस के अंदर इसको फ्रिक्वेंटली यूज़ किया है। इसकी दस दस बूंदें आप सुबह दोपहर शाम एक चौथाई कप गुनगुने पानी के अंदर दिन में तीन बार खाना खाने से आधा घंटा पहले या आधा घंटा बाद इस दवा को दे सकते हैं। ये दवा दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। आशा करता हूँ दोस्तों इस दवा को लेने के बाद आपको बहुत ही शानदार रिजल्ट मिलेंगे। दोस्तों किसी केसेस के अंदर अगर आपको अच्छे रिजल्ट नहीं मिलते हैं, अगर एक महीने के अंदर आपको अच्छा इंप्रूवमेंट नहीं मिलता है तो आप किसी homeopathy फिजिशियन की सलाह से ही पूरा ट्रीटमेंट लीजिए, क्योंकि कई बार क्या होता है कि दस परसेंट केसेस के अंदर कोई दवा काम नहीं करती है, कारण कुछ भी हो सकता है। तो ऐसी कंडीशन के अंदर हमें डॉक्टर की सलाह से ट्रीटमेंट लेना है। homeopathy में इस बीमारी का बहुत ही अच्छा इलाज है। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आप मेरा appointment चाहते हैं तो आपको स्क्रीन पर एक नंबर शो हो रहा होगा, इस नंबर पर आप मैसेज करके मेरा appointment बुक कर सकते हैं। अगर आप इस दवा को बाय करना चाहते हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप वहाँ से जाके बाय कर सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों ऐसी किसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। Thank you so much.